पेपर आपको इस प्रकार से पकड़ना है, फेसबुक आपको कोड देगा, वो कोड आप लेके इस प्रकार से उस, उसके साथ जब आप वो वीडियो अपलोड करेंगे तो लॉक होता है ना, उसे अनलॉक कर देता है। दोस्तों आप लोगों में से बहुत से लोगों ने मुझे कमेंट करके कहा था कि सर फेसबुक अकाउंट अगर लॉक हो गया है तो उसे अनलॉक कैसे करेंगे, इस पर एक डिटेल वीडियो बना के बता दीजिए। तो दोस्तों रिसेंटली मैंने एक फेसबुक पेज को रिकवर करने के लिए लिया था और उस फेसबुक पेज का जो अकाउंट होता है उसे मैंने अपने कंप्यूटर में लॉगिन किया था। पेज को रिकवर करने के लिए मैंने फेसबुक टीम से बात भी करी थी, लेकिन इसी बीच उनका फेसबुक अकाउंट लॉक हो गया। लॉक होने का जो रीज़न था वो ये था कि हैकर जिसने उनके पेज को हैक किया था उसने बार बार उनके अकाउंट को लॉगिन करने के लिए ट्राई किया था। जब इनका पेज हैक हुआ था उसके बाद इन्होंने अपने फेसबुक अकाउंट का जो पासवर्ड था वो चेंज कर दिया था, लेकिन हैकर के पास उनके डिटेल्स थे तो उसी को लेकर हैकर ने लगातार लॉगिन करने का ट्राई किया होगा, इसलिए शायद इनका फेसबुक अकाउंट लॉक हो गया था। हालांकि पेज भी रिकवर हो गया है और उनका अकाउंट भी रिकवर हो गया है, लेकिन अकाउंट को अनलॉक करने के लिए क्या करना पड़ा था चलिए आपको इस वीडियो में एकदम डिटेल से बताते हैं। दोस्तों वैसे तो इनका अकाउंट जब लॉक हुआ था तो मैंने अनलॉक नहीं किया है, लेकिन इन्होंने वीडियो कॉल पर मुझसे बात करी और स्टेप बाय स्टेप जो भी चीज़ें थी मैंने उनको बताया तो उन्होंने अपने अकाउंट को लॉक कर लिया। कह सकते हैं कि मैंने इस अकाउंट को अनलॉक किया है लेकिन उनके हाथों से। मैंने वीडियो कॉल पर बात करी और इन्होंने मुझे बताया कि ये स्टेप दिख रहा है, आप क्या करना चाहिए, तो मैंने स्टेप बाय स्टेप उनको गाइड किया, उन्होंने अपने अकाउंट को सक्सेसफुली अनलॉक कर लिया है। कैसे किया है, क्या किया है, चलिए सब कुछ आपको दिखाते हैं। अब यहाँ पर मैं सबसे पहले स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऑन कर लेता हूँ। अभी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं ये एक फेसबुक अकाउंट का स्क्रीनशॉट है और यहाँ पर आप देखेंगे लिखा है अकाउंट का जो नाम है वो लिखा हुआ है और यहाँ पर लिखा है your account has been locked और नीचे लिखा है गेट स्टार्टेड। बाकी यहाँ पर अगर आप डिटेल देखेंगे तो यहाँ पर लिखा है account locked on January twenty six, छब्बीस जनवरी को इनका अकाउंट लॉक हुआ था, जिसके बाद ये परेशान हो गए थे अपने अकाउंट को अनलॉक करने के लिए और इसी अकाउंट से इनका फेसबुक पेज भी था जिसे रिकवर करना था। तो इसके बाद क्या करना होता है, कैसे करना पड़ता है, देखिए सबसे पहले आपका अकाउंट लॉक होता है तो ये वाला स्क्रीन आपको दिखाई देता है जहाँ पर लिखा है your account has been locked. तो हमें नीचे गेट स्टार्टेड का एक ऑप्शन दिखाई देता है, हमें गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपका अकाउंट डिसेबल भी हो गया है, अगर आपने ये प्रोसेस कर लिया है या आपका अकाउंट डिसेबल हो गया है तो आपको क्या करना पड़ेगा वो भी आगे इस वीडियो में मैं डिटेल से आपको बताऊंगा। फिलहाल यहाँ पर जो बेसिक चीज़ है वो आप समझ लीजिए। नीचे गेट स्टार्टेड पर हम क्लिक करेंगे, इसके बाद हमारे सामने ये वाला स्क्रीन आ जाएगा जहाँ पर लिखा है how to unlock your account. तो फेसबुक यहाँ पर हमें खुद बता रहा है कि हमें अपने अकाउंट को अनलॉक करने के लिए क्या करना पड़ेगा। यहाँ पर लिखा है confirm this is your account, confirm करना है कि ये आपका ही अकाउंट है। नीचे लिखा है सिक्योर your login details और लिखा है your account will be unlocked. ये तीन स्टेप हमें कंप्लीट करने पड़ते हैं। नीचे नेक्स्ट का बटन दिखेगा, हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से confirm this is your account और लिखा है कंफर्म your identity.
अब यहाँ पर लिखा है कंफर्म your identity, हमें यहीं पर टच करना पड़ता है। जब हम यहाँ पर टच करेंगे तो अगला स्क्रीन हमारे सामने इस प्रकार से आ सकता है। यहाँ पर कुछ एरर आया था इसलिए इनके सामने ऐसा स्क्रीन आ गया। तो यहाँ पर जो रीट्राई लिखा है ना, हमें रीट्राई पे टच करना है। हम रीट्राई पे टच करेंगे तो हमारे सामने ये वाला स्क्रीन आ जाएगा। अब आप देखते हैं स्क्रीन पर ये जो स्क्रीन आपको दिख रहा है ना, confirm that this is your account, यहाँ पर लिखा है confirm that this is your account. अब यहाँ पर हमें नीचे लिखा है get a code on WhatsApp, get a code on your phone, confirm your identity. अब यहाँ पर ये तीन ऑप्शन हमको मिलते हैं। तीनों का मतलब क्या है? पहला है get a code on WhatsApp, तो जो मोबाइल नंबर आपने अपने फेसबुक अकाउंट में लिंक किया होगा या जिस मोबाइल नंबर से आपने अपना फेसबुक अकाउंट बनाया होगा ना, उस पर एक कोड जाएगा व्हाट्सएप के माध्यम से। मतलब उस नंबर से अगर आपने व्हाट्सएप चालू किया है तो उसी नंबर पर व्हाट्सएप पर आपको एक कोड मिलेगा, वो कोड आप डाल के यहाँ पर वेरीफाई कर सकते हैं। इसके लिए आपको पहला वाला ऑप्शन चूज करना है। दूसरा ऑप्शन है get a code on your phone. अगर आप इस वाले ऑप्शन से आगे बढ़ेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक एस एम एस आया आएगा, एक एस एम एस आएगा जिसमें एक ओ टी पी होगा, एक कोड होगा, वो कोड डालेंगे तो भी आपका अकाउंट अनलॉक हो जाएगा। इसके बाद लिखा है कंफर्म your identity. पहले दो ऑप्शन अगर आप ट्राई करते हैं नहीं होता है तो तीसरा ऑप्शन आपको मिलेगा कंफर्म your identity, जहां पर आपको अपना कोई डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ सकता है। अगर हम तीसरे वाले ऑप्शन पर टच करेंगे तो नेक्स्ट देखिए यहाँ पर आ गया है ना, कैसे आप यहाँ पर करेंगे कॉन्टैक्ट। देखिए select an email address and phone number to remove. जैसे आप अपनी आईडी को यहाँ पर अपलोड करेंगे, यहाँ पर तीसरा ऑप्शन लिया गया है, ठीक है। मैं फिर से आपको बता रहा हूँ, कंफर्म your identity पे हम क्लिक करेंगे तो हमें अपने एक आईडी को अपलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। आईडी में आपको अपना आधार कार्ड दे सकते हैं, आप पैन कार्ड दे सकते हैं या कोई भी दूसरा गवर्नमेंट आईडी दे सकते हैं जो कि आपके फेसबुक अकाउंट के नाम से मैच करता हो। मतलब ऐसा नहीं कि मेरा नाम anand कुमार विश्वकर्मा है या anand Vishwakarma है तो मैं anand वी आई या फिर कुछ और दूंगा तो नहीं, ऐसा नहीं। आपका फेसबुक अकाउंट जिस नाम से है उसी नाम की आईडी होनी चाहिए, ठीक है। तो आईडी अपलोड करेंगे तो आपके सामने ये वाला ऑप्शन आ जाएगा जहां पर आपको आपका ईमेल आईडी, आपका मोबाइल नंबर दिखाई देगा। अगर आपका फेसबुक पेज या अकाउंट हैक हुआ था तो यहाँ पर आप देखेंगे जो भी ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर आपके फेसबुक अकाउंट में जुड़ा होगा वो यहाँ पर आपको इस प्रकार से दिख जाएगा। यहाँ पर मैंने हाइड किया हुआ है क्योंकि ये मेरा अकाउंट नहीं है। तो यहाँ पर अगर आपको कोई सस्पिशियस दिखता है, मतलब कोई ऐसा ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर दिखता है जो आपका नहीं है, तो राइट साइड में जो बॉक्स दिख रहा है यहाँ पर आप टिक लगा लीजिएगा। इससे होगा क्या कि जो दूसरे का ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर होगा या हैकर का होगा ना, वो फेसबुक रिमूव कर देगा। यहाँ से आप रिमूव कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आप देखेंगे एक मोबाइल नंबर है, उसके बाद तीन ईमेल आईडी है। तो ये जो डिटेल्स है ये इनके ही डिटेल है, किसी दूसरे का नहीं था, तो इन्होंने यहाँ पर किसी को भी टिक नहीं लगाया है, ठीक है। अगर किसी दूसरे का ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर दिखता है तो हमें बॉक्स पर टिक लगाना है। नीचे में रिमूव का ऑप्शन दिख रहा है, रिमूव पर टच करेंगे तो वो ईमेल आईडी फेसबुक हमारे अकाउंट से हटा देगा। और अगर यहाँ पर हमारे ही डिटेल हैं तो हमें सिंपली don't remove पर टच करना है। Don't remove पे हम टच करेंगे तो अगला ऑप्शन हमारे सामने इस प्रकार से आ जाएगा। अगर आपने अपने Instagram अकाउंट को या अपने पेज को लिंक किया है, कुछ ऐसा ऑप्शन अगर आपको रहेगा ना, तो अगर आपने कोई दूसरा अकाउंट लिंक किया है, जैसे यहाँ पर देखेंगे Instagram दिख रहा है, यहाँ पर लिखा है Instagram अकाउंट लिंक्ड ऑन पाँच जनवरी, तो अगर आपने अपने पेज से अपने अकाउंट से Instagram को लिंक किया था तो वो भी यहाँ पर दिखेगा।
और यहाँ पर अगर आपको किसी दूसरे का Instagram अकाउंट दिखता है तो आप इस यहाँ पर जो सर्कल दिख रहा है यहाँ पर टिक लगा के इसे रिमूव कर सकते हैं। जैसे आप इस पर टिक लगा के कंटिन्यू करेंगे तो रिमूव हो जाएगा। ऊपर देखिए लिखा है remove account from account centre, तो यहाँ पर आपको टिक लगा लेना है अगर आप अपने Instagram अकाउंट को रिमूव करना चाहते हैं तो। या फिर अगर यहाँ पे आपको आपका ही Instagram अकाउंट दिखाई देता है तो सिंपली कंटिन्यू पे टच कर दीजिए। कंटिन्यू पे हम टच करेंगे तो अगला ऑप्शन हमारे सामने इस प्रकार से आएगा। अब यहाँ पर दिखेगा चेक your apps कि आपने फेसबुक अकाउंट को कहाँ कहाँ पर लॉगिन करके रखा है, कौन कौन से एप्लीकेशन में लॉगिन किया है। जैसे होता क्या है, कभी कभी हम लोग कैंडी क्रश खेलते हैं, कोई गेम खेलते हैं तो उसमें फेसबुक आईडी से लॉगिन कर लेते हैं। अभी तो लोग बी जी एम आई को भी फेसबुक से लिंक करके खेल रहे हैं। तो यहाँ पर हमें वो एप्लीकेशन दिखेंगे जहाँ पर हमारा फेसबुक अकाउंट लॉगिन होगा या लिंक रहेगा, ठीक है। आप चाहें तो उसे भी यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। रिमूव करने के लिए जो सर्कल दिख रहा है छोटा सा, यहाँ पर आपको टिक लगाना है। रिमूव का ऑप्शन है, कंटिन्यू करेंगे तो रिमूव हो जाएगा। अगर आपको रिमूव नहीं करना है तो सिंपली कंटिन्यू का ऑप्शन दिखेगा, कंटिन्यू पर टच कर देना है। हम कंटिन्यू पे टच करेंगे, अगला ऑप्शन हमारे सामने इस प्रकार से आएगा, चेक your apps का ऑप्शन फिर से दिख रहा है, ठीक है। हमें थोड़ा देर वेट करना है। देखिए यहाँ पर कंटिन्यू पे टच किया जा चुका है, कुछ सेकंड हम वेट करेंगे तो हमारे सामने ये वाला पेज आ जाएगा। अभी भी नहीं हुआ है, थोड़ा और वेट करते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन हमें इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा, गेट स्टार्टेड। देखिए ऊपर उनका नाम लिख दिया है, अकाउंट का नाम है let's secure your account. अब हमारा अकाउंट ऑलमोस्ट रिकवर हो गया है, अनलॉक हो गया है, सॉरी अनलॉक हो गया है, लेकिन अब इसे सिक्योर करने के लिए फेसबुक हमें सलाह दे रहा है। तो हमें करना क्या है, नीचे गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। गेट स्टार्टेड पे हम क्लिक करेंगे तो फिर हमारे सामने ये वाला पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए कीप your account secure ऊपर लिखा है और यहाँ पर लिखा है कंटिन्यू। हमें सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, फिर से वही सारे ऑप्शंस आएंगे। Instagram वगैरह हमें चेक करना है, कोई अगर Instagram आईडी हमारे अकाउंट से लिंक है तो हमें यहाँ से रिमूव करना है। अगर हमारा आईडी नहीं है तो, या फिर अगर हमारा ही Instagram अकाउंट यहाँ पे दिख रहा है तो हमें ऐसे रहने देना है, सिर्फ कंटिन्यू कर देना है। हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, फिर से कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, फिर वही चीज़ें आएंगी। अब यहाँ पर देखिए page you have liked are followed, तो ये फेसबुक कह रहा है कि क्या आपने इस फेसबुक पेज को लाइक या फॉलो किया है क्या। तो हमें यहाँ पर इसे ऐसे ही छोड़ देना है, कुछ नहीं करना है, सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है, ठीक है। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पे दिखेगा रिसेंट पोस्ट, आपके कुछ रिसेंट पोस्ट दिखेंगे, चेक your recent post. आपके कुछ रिसेंट पोस्ट जो हाल ही में आपके पेज पर पोस्ट किए गए होंगे, सॉरी अकाउंट पे पोस्ट किए गए होंगे ना, वो आपको यहाँ पर दिख जाएंगे। तो आप यहाँ पर चाहें तो टिक लगा सकते हैं, मैं आपको सजेस्ट करूंगा ऐसे ही रहने दें। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको कंटिन्यू का ऑप्शन फिर से मिल जाएगा, सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने इस प्रकार से देखिए आ जाएगा ऑल फिनिश्ड वाला ऑप्शन, ऑल फिनिश्ड लिखा है और नीचे आप देखेंगे thank you for taking the time to secure your account, और सारे जो ऑप्शन दिख रहे हैं सब पे इस प्रकार से टिक लगा हुआ आ गया है। देखिए यहाँ पर पांच ऑप्शन दिख रहे हैं ना, पांचों अकाउंट सेंटर टिक लगा हुआ है, रिसेंटली एडेड एप्लीकेशन टिक लगा हुआ है, page you have liked are follow tick लगा हुआ है, people you have added are follow tick लगा हुआ है और पोस्ट पे भी टिक लगा हुआ है। हमने सारी चीज़ों का रिव्यू कर लिया है। Simply go to news feed का जो ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे हमें टच करना है। गो टू न्यूज फीड पे हम टच करेंगे तो देखिए हमारा पेज प्रोफाइल सब कुछ इस प्रकार से दिख जाएगा और हमारा अकाउंट जो है वो अनलॉक हो जाएगा, ठीक है। हमारा अकाउंट इतने से ही अनलॉक हो जाता है। बाकी आप देखते हैं यहाँ पर एक्टिविटी दिख रहा है उनके अकाउंट का ही।
जिनका पेज हैक हुआ था उनका पेज जब रिकवर हुआ था ना, उस पर देखिए इस प्रकार से कोई निगात सुल्तान वासी खान करके इस प्रकार से कुछ एडमिन जुड़े थे, इनको हमने सॉर्ट आउट कर दिया, सब कुछ इनका क्लियर हो चुका है, सब कुछ इनका अभी नॉर्मल चल रहा है। तो ये जो पेज को सॉरी अकाउंट को अनलॉक करने का प्रोसेस है ना, ये मैंने आपको यहाँ पर स्क्रीनशॉट एक एक करके मैंने दिखा दिया स्टेप बाय स्टेप आपको क्या करना है। अब इसके अलावा अगर आपका ये करने के बाद भी फेसबुक अकाउंट अनलॉक नहीं हो रहा है या आपका फेसबुक अकाउंट डिसेबल हो गया है, तो ऐसे में आपको उसी नाम से एक दूसरा फेसबुक अकाउंट क्रिएट करना है, बनाना है, एकदम नए मोबाइल नंबर से, एकदम नए ईमेल आईडी से, जो कि पहले फेसबुक पर यूज ना किया गया हो। ठीक है, आपको एक नया फेसबुक अकाउंट बना के फिर फेसबुक के कस्टमर केयर सपोर्ट से कांटेक्ट करना है, उन्हें बताना है कि आपका पिछला फेसबुक अकाउंट जो है वो लॉक हो गया है या डिसेबल हो गया है, उसे आप अनलॉक नहीं कर पा रहे हैं, आप हमारी मदद कीजिए। तो फेसबुक टीम आपके पुराने वाले अकाउंट को चेक करेगी, जब आप इन्फॉर्मेशन देंगे तो उसे चेक करेगी और आपकी हेल्प करेगी आपके अकाउंट को अनलॉक करने के लिए। और इस पर भी बहुत जल्दी हो सकता है मैं वीडियो बना के आपको बता दूंगा, जिसमें एक्चुअली होता क्या है, मैं आपको मोटी मोटा एक चीज़ बताऊँ तो जब आप फेसबुक की टीम से कॉन्टैक्ट करेंगे ना, तो वहाँ पर फेसबुक टीम आपको एक कोड देती है, एक कोड आपको प्रोवाइड करती है ईमेल के थ्रू। वो कोड आपको एक बड़े से पेपर पे लिखना पड़ता है, पेन से या मार्कर से आपको लिख के एक वीडियो रिकॉर्ड करना पड़ता है। ऐसे जैसे ये गत्ता है ना, जैसे एक पेपर है, पेपर आपको इस प्रकार से पकड़ना है, एक वीडियो रिकॉर्ड करना है खुद का। फेसबुक आपको एक कोड देगा, वो कोड आप लेके इस प्रकार से उस पर लिखेंगे कोड को और इसे एक वीडियो बना के सिर हिलाएंगे और दिखाएंगे कि आप लाइव हो, वो कोड आप दिखाएंगे। ठीक है, उसके साथ जब आप वो वीडियो अपलोड करेंगे तो आपका फेसबुक अकाउंट जो डिसेबल होता है या फिर लॉक होता है ना, उसे अनलॉक कर देता है। लेकिन अगर परमानेंटली डिसेबल हो गया है तो फिर रिव्यू का भी ऑप्शन नहीं मिलता है और परमानेंटली डिसेबल फेसबुक अकाउंट को फिर से इनेबल करना बहुत ही मुश्किल है, या कह सकते हैं कि नहीं होता है। बाकी और कुछ आपका सवाल है तो नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं कोशिश करूंगा कि आपके कमेंट का रिप्लाई दे पाऊँ। मिलते हैं अपने किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।